जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, पिछले वीडियो में आपने देखा कैसे DURGA BHABHI की मदद से SAUNDERS वध के बाद भगत सिंह लाहौर से सुरक्षित कलकत्ता पहुँच जाते हैं। कलकत्ता में सुशीला दीदी समाज सेवी सेठ छज्जूराम के घर में भगत सिंह के रहने की व्यवस्था करती हैं। यदि आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, प्लीज उसे देखिए। कहानी को आगे बढ़ाते हैं। कलकत्ता पहुंचकर भगत सिंह अपना नया नाम रखते हैं हरि। बंगाली शैली में धोती कुर्ता पहनते हैं ताकि किसी को शक ना हो। यहां सोचने वाली बात यह है कि लाहौर से निकलकर भगत सिंह कलकत्ता ही क्यों गए थे। इसके दो कारण थे। एक तो ये कि उन्हीं दिनों कलकत्ता में मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का राष्ट्रीय अधिवेशन हो रहा था। भगत सिंह एक मंझे हुए रिवॉल्यूशनरी पॉलिटिकल वर्कर थे और कांग्रेस देश का सबसे बड़ा राजनीतिक संगठन था। आजादी के संघर्ष को कांग्रेस किस दिशा में ले जा रही थी, इस पर भगत सिंह की कड़ी नजर थी, इसलिए वे कांग्रेस के अधिवेशन को अटेंड करना चाहते थे। दूसरी वजह यह कि 8-9 सितंबर 1928 को दिल्ली के फिरोजशाह कोटला के खंडरों में पंजाब, यूपी, बिहार और राजपूताना के क्रांतिकारियों की महत्वपूर्ण बैठक हुई, जिसमें काकोरी केस के बाद बिखरी हुई हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन को हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी HSRA के रूप में पुनर्गठित किया गया। उस बैठक में बंगाल के क्रांतिकारियों ने भाग नहीं लिया था। आंदोलन को देशव्यापी बनाने के लिए बंगाल के क्रांतिकारियों को HSRA के साथ जोड़ना बहुत जरूरी था। उसी बैठक में भविष्य के क्रांतिकारी कार्यक्रमों के लिए भगत सिंह ने बमों की आवश्यकता पर भी जोर दिया था। बैठक में निर्णय हुआ था कि दिसंबर में भगत सिंह कलकत्ता जाएँगे और वहाँ फणींद्रनाथ घोष के माध्यम से बंगाल के क्रांतिकारियों से संपर्क कर किसी बम विशेषज्ञ को पार्टी के साथ जोड़ेंगे। फणींद्रनाथ घोष बेतिया के रहने वाले थे और पार्टी की बिहार इकाई के प्रभारी थे। वे मूलतः बंगाली थे और कलकत्ता में बहुत लोगों को जानते थे। दुर्भाग्य की बात यह है कि आगे चलकर पकड़े जाने पर यही फणींद्रनाथ सरकारी गवाह बन जाते हैं। इनकी गवाही की भगत सिंह की फांसी में बहुत बड़ी भूमिका थी। इनाम में अंग्रेजों ने इनको बिहार के चंपारण जिले में 50 एकड़ जमीन दी थी। बाद में 1932 में क्रांतिकारी बैकुंठ शुक्ल ने फणींद्रनाथ को यमलोक पहुंचाकर भारत को एक गद्दार से मुक्ति दी। कहानी पर लौटते हैं।
दोस्तों, भगत सिंह चुपचाप कांग्रेस के अधिवेशन की कार्रवाई देखते हैं, पर कांग्रेस डोमिनियन स्टेटस से आगे नहीं बढ़ पाती और यह बात उन्हें बहुत निराश करती है। बिना समय गंवाए भगत सिंह अपने काम में जुट जाते हैं। योजना के अनुसार फणींद्रनाथ घोष भी कलकत्ता पहुँच चुके थे। बेतिया के ही रहने वाले कमलनाथ तिवारी, जो एचएसआरए के ही सदस्य थे, वे कलकत्ता के विद्यासागर कॉलेज में पढ़ते थे और कॉर्नवालिस रोड स्थित आर्य समाज मंदिर में रहते थे। उन दिनों कमलनाथ आर्य समाज में कलर का काम भी देखते थे। भगत सिंह पहले इन दोनों से मिलते हैं और फिर बंगाल के पुराने क्रांतिकारियों से संपर्क करते हैं, जिनमें प्रमुख थे प्रफुल्ल गांगुली, ज्योतिष घोष और त्रिलोक्यनाथ चक्रवर्ती। ये क्रांतिकारी अब बम और बंदूकों का साथ छोड़ चुके थे, इसलिए भगत सिंह का सक्रिय साथ देने से तो इनकार कर देते हैं, पर भगत सिंह की ईमानदारी, निष्ठा और समर्पण से प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाते और इनसे भगत सिंह को कुछ हथियार मिलते हैं। इसी बीच पार्टी के काम से एक बार भगत सिंह को आगरा और इलाहाबाद जाना पड़ता है और फिर भी लौट आते हैं कलकत्ता। इसी प्रयास में भगत सिंह को कलकत्ता में एक अनमोल रत्न मिलता है, जिसका नाम है जतिंद्रनाथ दास, जिनको हम जतिन दास के नाम से जानते हैं। जतिन दास से भगत सिंह की यूँ तो कुछ साल पहले भी भेंट हो चुकी थी, पर तब सिर पर पगड़ी थी, हल्की दाढ़ी थी। अब जिस भगत सिंह से जतिन दास मिल रहे थे वो बिल्कुल एक नए अवतार में थे। दोस्तों, आगे चलकर भगत सिंह और उनके साथी क्रांतिकारियों द्वारा जेल में की गई ऐतिहासिक भूख हड़ताल के तिरसठवें दिन 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को जतिन दास शहीद हो जाते हैं। उनके ऊपर अलग से भी वीडियो बनाएँगे। अभी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। भगत सिंह जतिन दास से एचएसआरए ज्वाइन करने और साथी क्रांतिकारियों को आगरा चलकर बम बनाना सिखाने का आग्रह करते हैं। भगत सिंह की बातों से प्रभावित होकर जतिन दास मान जाते हैं। बम बनाने के लिए अन्य सामान के साथ गन कॉटन की भी जरूरत थी, जिसे तैयार करने के लिए बहुत सारी बर्फ चाहिए थी। सर्दियों का मौसम था और सर्दियों के मौसम में उत्तर भारत में अधिक सर्दी पड़ती है, जिसकी वजह से उस समय आगरा में बर्फ का इंतजाम करना मुश्किल होता। इसलिए जतिन दास भगत सिंह को समझाते हैं कि गन कॉटन कलकत्ता में ही तैयार कर लेते हैं, बाद में आगरा चलकर बम बना लेंगे। भगत सिंह मान जाते हैं। जरूरत थी गन कॉटन तैयार करने के लिए सुरक्षित स्थान और जरूरी सामान की।
आर्य समाज मंदिर की ऊपरी मंजिल पर बने कमरे को इस काम के लिए चुन लिया जाता है। कोर्ट में दिए बयान में फणींद्रनाथ ने कहा था कि रॉ मटेरियल खरीदने के लिए भगत सिंह ने उसे पचास रुपए दिए थे। उस जमाने में पचास रुपए भी इस काम के लिए काफी थे। गन कॉटन के निर्माण में प्रयोग होने वाले केमिकल्स और अपरेटस एक साथ खरीदना संदेह पैदा करता, इसलिए अलग-अलग दुकानों से चार, पांच, छह और सात फरवरी उन्नीस सौ उनतीस को सब सामान खरीदा जाता है। दोस्तों, जिन दुकानों से यह सामान खरीदा गया था वे दुकानदार भी इस मुकदमे में गवाही देने वाले चार सौ सत्तावन सरकारी गवाहों में शामिल थे। सामान खरीदने के बाद जतिन दास आर्य समाज मंदिर में गन कॉटन तैयार करते हैं। भगत सिंह, फणींद्रनाथ और कमलनाथ जतिन दास से इसका पूरा प्रोसेस सीखते हैं। जिस समय ये चारों लोग गन कॉटन तैयार कर रहे थे, आर्य समाज मंदिर का एक कर्मचारी तुलसी पानी की बाल्टी लेकर ऊपर आ जाता है। वहां चार लोगों को और बहुत सारी बर्फ देखकर उसको कुछ संदेह होता है। कमलनाथ उसे समझाते हैं कि वे बीमार हैं और बर्फ उन्होंने अपने सिर पर लगाने के लिए रखी हुई है। मुकदमे के दौरान ये तुलसी भी सरकारी गवाह नंबर तीन सौ सतानवे बनकर इनके खिलाफ गवाही देता है। खैर, गन कॉटन तैयार हो जाती है। इसके साथ साथ जतिन दास भगत सिंह को बम के दो खोल भी देते हैं ताकि आगरा में या किसी दूसरी जगह इस तरह के और खोल तैयार करवा सकें। अब आगरा जाने का समय आ गया था। भगत सिंह फणींद्रनाथ घोष को रेल किराए के 25 रुपए देते हैं और बसंत पंचमी तक फणींद्रनाथ को जतिन दास के साथ आगरा पहुंचने का निर्देश देते हैं। भगत सिंह स्वयं गन कॉटन, बम के दो खोल और गन कॉटन बनाते समय बचे सामान में से कुछ जरूरी सामान लेकर आगरा के लिए निकल जाते हैं। यह थी आज की कहानी। अगले वीडियो में हम देखेंगे आगरा में कैसे होता है बम का निर्माण। उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको रोचक लगी होगी। यदि हाँ तो अधिक से अधिक शेयर कीजिए और अगर अभी भी इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अब कर दीजिए और अपने कमेंट्स लिखना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स हमारी रहनुमाई करते हैं। जय हिंद, जय भारत।